इस तीन से ये तीन भी उड़ेगा भाई साथ टू टू जा फोर और फोर बंजा फोर बंजा फोर सब शहीदम हो गयां तू एक बच्चे की दिंदगी नहीं मैथमेटिक्स को इजी बनाना है मुझे शेर हो गया यह तो हैलो माईडियस टूटेट्स गूड मॉलिंग गूड आफ्रनून गूड इविनिंग जिस ताइम भी आप मेरा लेक्चर देख रहे हों बहुत को स्वागत है आपका आज के इस लेक्चर में जिसमें मैं लेकर आए हूँ बहुत इंपोर्टेंट सीरीज किलास 11 के बच्चों क इतनी great knowledge होने वाली है जिससे आप पता लगा पाएंगे कि चार नंबर के साथ और दो alphabet के साथ कितनी bikes की, car की, scooty की number plates बन सकती है अगर कोई log है जिसमें 3 digit का code है तो कितने code possible हो सकते है अगर कोई word है जो 4 alphabet से बनता है तो कितने word with meaning और without meaning बन सकते है अगर आपको कोई 4 digit का given number बनाने को बोला जाए तो आप ये पता लगा पाएंगे इस series को पढ़ने के बाद की कितने number possible है उसमें से कितने even है, कितने odd है ये सब आप पता लगा सकते हैं after study the concept of permutation and combination लेकिन इस permutation and combination को पढ़ने से पहले एक चीज आती है बच्चो that is factorial, factorial का ग्यान होना बहुत जरूरी ह factorial के बिना ये आप नहीं कर पाएंगे, हाला कि concept of multiplication से कर सकते हैं, लेकिन उसी को short में लाने के लिए factorial बनाए गया है पहली बात तो ये न कि factorial क्यों बनाए गया, क्या है factorial, तो आज का lecture 1 है, मैं हूँ आपका mathematics mentor, फर्मान मलिक और ये है आपका प्यारासा channel, FM Mathematics, जिसमें हम start करने जा रहे हैं आज का lecture 1, based on permutation and combination, क्लास 11 mathematics, जो की factorial पर based है, factorial की पूरी knowledge, starting से लेकर last तक, आज मैं आपको करा दूँगा सर ये तो basic lecture है, ये हमें already आता है, तो हम क्यों पढ़ें अपना time based क्यों करें, पिल्कुछ सरी सवाल आपका अगर आपको पता है, कि 0 factorial 1 की होता है, पर ये 1 factorial तो 1 होता है, क्या आप तो पता है, 0 factorial भी defined है, और 0 factorial की value 0 नहीं है, 1 है और 1 factorial तो 1 होता है, तो अगर इन सवालों का जवाब आपको आता है बच्चों, ठीक है, और कई सारे concept की n factorial को n into n minus 1 factorial क्यों लिखते हैं, इस practical concept, factorial की बड़ी बड़ी calculation से, छोटी छोटी seconds में करने की tricks, अगर आपको जाननी है, तो इस lecture में आप बने रहे हैं, तो बच्चों जलिए स्टार्टप ने आज का ये वीडियो लेक्चर बिना टाइम बेस्ट की, तो पॉपी निकाल लीजिए, पहन निकाल लीजिए, और बिल्कुल रिलेक्स होकर बढ़ जाए, जैसा कि आपको बोल्ट पर, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, the continued product of first n natural number, I hope आप n natural number समझत समझते होंगे, जो कि 1 से स्टार्ट होते हैं, 1,2,3,4,5, अगर हम इनको continuously product करें, n तक, तो वो क्या कहलाएगा, n factorial कहलाएगा, समझतो आई बार, वेकिन जादा clear नहीं होई, बिल्कुल समझाते हैं, यहां से के example लेते हैं, बिहां से समझें, 1 से स्टार्ट करते हैं, because n natural number, continuous product होना चाहिए, natural number का, तो 1, multiply by 2, multiply by 3, multiply by 4, करते, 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 कहां पहुचे, n तक पहुचे, और n से पीछे वाले number क्या होगा, वहीं किलास 11 के, गड़िक पढ़ने वाले बिच्चे हो आप लो, तो आसानी से समझ सकते हो, n से बिख्या हैगा, n minus 1, sir, n minus 1 क्यों, क्य तो generally मैंने n ये लिए बच्चो, इसी को n factorial बोला जाएगा, लेकिन इसको represent कैसे करेंगे, तो ये का, n जैसी शतल वाला एक shape बना लो, उसके अंदर n लिख दो, तो इसको n factorial बोला जाएगा, ये मैं आपको इसका representation या denotation बढ़ाओ, या फिर महीं मेरी आद़ तो ये है, दो representation है इसके, एक क्या मना लिए आप, exclamation का sign बना दीजे, एक line बना ये, उसके नीचे dot बना दीजे, तब भी ये factorial का sign पहलाएगा, इसकी real life में जरूरत क्यों है, सर इसकी fermentation combination में जरूरत क्यों है, पहले मैं आपको कुछ example गरा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊँग तो ये है बच्चो, factorial का concept, suppose कर लिए मैंने multiply क्या, 1, multiply by 2, multiply by 3, multiply by 4, क्या answer आएगा, तो इसी को बोलेंगे 4 factorial, value क्या होगी, 4, 3, 12, 2, 24, 1, 24, या दिकि 4 factorial की value होती है, 24, बट सर फिर से वही question आ रहा है, पढ़ क्यों है, समझाओगा, जब permutation combination की questions आएगे, सर बताऊगा, लेक इस पर numerical question भी आजाते है, factorial को solve करना, simplify करना, LCM लेना, वो सहवाज हम लोग सीखने वाले है, सब हो सकी, 1, 2, 3, 4, 5, या लिखेंगे इसको, 5 factorial, समझानी है, 5 factorial की value क्या होगी, भाईया, 4 factorial की तर कितना है था, 24, और साथ में के मैंज़ 5, multiply कर लिए, कितना है गा, 5 factorial की, 20, 20 का 0 इस बाइया नोट करके लिखेंगे, अब मैं समझा हूँ, फैक्टोरियल की वैल्यू की वैल्यू की तर करने बच्चो, तो जो answer हमको मिलेगा, उसको हम एंच वैक्टोरियल बोलेगे, अगर हम 5 तर जा रहे हैं, 5 तर जा रहे हैं, 6 तर जा रहें, 7 तर जा रहें, 7 तर जा वाली पर आप देखेंगे, उसके बाद में एक डिटेक्शन पढ़ा हूँ, तो नोट यह है बेचो, कि फैक्टोरियल दस नौट एक्जिस्ट, किसी के लिए फैक्टोरियल एक्जिस्ट नहीं करेगा, तो फैक्टोरियल दस नौट एक्जिस्ट, फॉर यह बात बहुत कम वहाँ पर पता है, नेगेटिब इए, निइशनल ईाम पर क्योत क्यों तो निटिकलार हूँ तो निटिब आसर आने का सवाल ही नहीं करेगा, तो निटिटिब इंपीजर का फैक्टोरियल एक्जिस्ट नहीं करेगा, यह यह प्रोपर फ्रेक्शिन के लिए कि अ अन अगर कोई ऐसी प्रेक्शन है जिसका नुमेरेटर है छोटा और दिनॉमेरेटर है बढ़ा जैसे प्रोपर फ्रेक्शन तो इसका प्रेक्शन नहीं पाएंगे बच्चो को और दिनॉमेरेटर अबन प्रेक्शन का इसका है बढ़ेधा जुस्दर और फ्रेक्शन का अंसर हो व्लाओक 2 वह पिरिए 1, 4 देखो ठीक है लób कितना 0.75 अंसर 0.75 है तो इसका अधर 1 से छोटा है मुझा 1 से छोटा है तो फैक्टोरियल कैसे बनाओगे सबसे छोटे फैक्टोरियल की बेई बन है, 9 वाण individual घ्रहाँ 2 mechanisms ó, 2 हो गया तो प्रापर फैक्टोरियल का फैक्टोनियर एग्जिस्ट नहीं करता है ठीक हो की बाद तो इसको नोट कर गया होगा इसकी इंचोडने लिए हैं पाउस करने के बाद खोई दिक्त नहीं है अब कुछ कोशन है उससे पहले एक सबसे इंपोर्टेंट जिसको मैं कहता हम इसमाईली फॉर्मूला लोट तर छोटी पी अपनी बनावी चीव है इसमाईली नाम दे भी है क्योंकि यहां भी आपको लगाऊगा तो उसको राट आजेगी चेहरे पे विकाज यह आपका काम कर देगा बहुत आसा इसमाईली फॉर्मूला नाम रख दिया है देखो नहीं पांच फैक्टोरिय लोग मैंने एक्जांपल समझो तो पांच फैक्टोरिय लोग क्या लिख सकता है तो पांच चार तीन दो एक अब ध्यान देना पांच एक दो तीन की चार तक में गया प्रियू में but अगर पांच ता 5 पड्या लिख सकता है यानिके एक फैक्टोरियल से उससे छोटा वाला पोई समी फेक्टोरियल बना सकते है अगर मैं 5 इंटु 4 ले लेता तो फिरी तेंट्यंटिन इसमाड़्य पलाई आ रहे है तो इसको क्या लिख सकता था? 3-factor बता ये चला कि अगर कोई आपने n factorial ले रखा है तो उससे छोटा कोई sum factorial बना सकते हैं ये काम देखा बहुत किसी बिश्टे n factorial बचो तो कैसे लेखे हम? 1 into 2 into 3 into 4 कहां तर जाते हम? n minus 1 into n भी n से पीछे n minus 1 आता है तो 1 से लेके continuous multiply कहां तर जा रही है n minus 1 तर तो क्या हम इसको n minus 1 factorial के लिख सकते हैं? बता ये आप into n तो यहाँ बेख फॉर्मुला बस किरेट होगे ये मैंने रटाया नहीं है ये मैंने आपको प्रूफ करा रहा है कि n factorial को हम लिख सकते हैं n minus 1 factorial into n ये एंगर लिख लो क्या फर्क पड़ता है मतलब simple सा है कि 7 factorial को लिख सकते हैं 7 into 6 factorial 6 factorial को लिख सकते हैं 6 into 5 factorial हर factorial से उसका छोटा वाला factorial बना सकते हैं इस बेश पे calculation इतनी आसान होने वाली है तो अब यहाँ से हम लोग start करेंगे exercises इस माईय फॉर्मूला के साथ तो ये बच्चो आज का concept जो हो गया ला जितना पढ़ाना वा फेक्टोरियल के बेस्ते हैं वह complete हो के बहुत simple सी बात है अगर आप इस सब को जानते हैं तो इस lecture को आप इस्टिव कर सकते हैं और ने इस लेक्शर में परिए है कि इस आडी शर्मा सर्स बुक्स ऐसे हैं यह बोगते on यह उप्रोज फुर्ट यहां से मुखें पहला उप्रश्चन यह से स्टर्ट करेंगे बच्चो और आप लोग मेरे साथ करते मुच चलेंगे कुछ बच्च आपको ऐसा होम बर्क में देने वाल हूँ आज़ आपको वो रेडूसिंग फॉर्मुला नहीं पढ़ाया होता अब आप सूचिए तो 30 अब एक हुआ ने कर ने कर ने कर ने कर ने कर ने तो इसको अपना लिखेंगे इसमें बढ़ा को बहुता है पहचान सुनों क्योंकि अपना को 28 से महुपत नहीं कि 28 बनागे रखे होगे 28 नीचे दिखाई पढ़ रहा था इसलिए 28 बनाया था 28 से 28 हो गया शहीद multiply तो आया राती होगी 3,9,27,27,27,27,2,3,26,28 इस तरीके से multiply तो यह था 1,0 था 1,0 था यानि कि इसका अंसर आगे 870 बताईए बढ़िया है के नहीं एक तब मज़ा आया के नहीं आया next question करेंगे आप मेरे साथ करते हो चलिए pause करिए question को solve करिए अपना time based मत करिए अगर आपको यह आता है मैं फिर बोल रहा हूँ आप यहां मेरे साथ सिर्फ सीखने के लिए हो बस एक question लेते 11 factorial minus 10 factorial upon upon 9 factorial क्या चल रहा था question की I didn't compute चलिए pause करिए question लगाई ही बहुँ चलिए कर लिया start करें तो अमीर है आपने समीने कर लिया हूँ पिल भी इन बच्चों से नहीं हुआ है प्यारे बच्चों से तो देखो लिए सबसे छोटा factorial का उखतर जूने को हर बड़े factorial से क्या बता है हर बड़े factorial से चोटा factorial बन सकता है देखो जली से सबसे छोटा है नाई तो सबसे नाई में अपन कर्मट करेंगे 11 into 10 into 9 factorial 10 है तो minus 10 into 9 factorial नीचे क्या है 9 factorial 9 common लेके हटा दे उड़ा दे 9 factorial लेके common क्या बचा 1110 जब 110 10 minus 10 upon 9 factorial 9 factorial से 9 factorial कैसा हो गया शहीद हो गया 110 से 10 जाएगा तो तो सबसेंगे अपना अंसर आगया तो उमीद है यार इतने आसान सवाल है आगे प्रूफ बाजी कोशन आएंगे इतना इतना देखने के बाद वीडियो छोड़के मत बाहर ना आगे बढ़ा लो गया आगे बहुत important question करा रहा हूं मैं आगे करा रहा होंगा ठीकिन अभी कराएंगी आप जब वीडियो बन चुकी होगी अब आगे आओके तो आगे तो आपको में जाएंगे ना को कि भी present में तो मैंने नहीं कराएं जब मैं वीडियो बना रहा हूं ताइम का concept में confused मत होई है जिनको ये question हो आ रहा है तो वह आपे जाके गूफ वाले question देख सकते हैं बहुत बेहतरी बेहतरी question मैंने कराएं तो next question बच्चो एक खाफ ही अच्छा question है LCM वाला ये भी आपको बिल जाएगा LCM कूश रहा है उसे LCM of 6 factorial 7 factorial किसमें बताएं के बना आपको इनका LCM कूश रहा है बच्चो बाट इस the meaning of LCM mathematics में LCM का मतलब क्या है LCM का मतलब है lowest common particle आप सभी जाते हो सबसे चोटा वह नंबर जो दिये गए नंबरों के टेबल में आए ठीक है न यह उन सबसे डिवाइड हो जाए यह सिक्स यह सबसे चोटा है और सबसे चोटा है और सबसे चोटा है तो लीस्ट कॉमर याने के सब का मैंटीबल याने के सब के टेबल में आए तो क्यों नहीं एक बार बता दिए जाए कि अगर A factorial B factorial और C factorial आपके पास है और इन सम्में C factorial के इस लार्जिस्ट शॉट्रे लेट है सब्सक्राइब और C factorial सबस्क्राइब यहीं क्या होगा सब्सक्राइब कर लोगे तो सब्सक्राइब कर लेगा लेकिन 6 को नहीं कर पाएगा इस वज़े से अगर आपको XCF लेना है तो छोटा वाला आपको देगो इस बात की गरेंची है यह कॉंसर्ट के आपने सीखें नहीं सीखें तो सीख लिए तो अगर जिकने भी फैक्टोरियल आपको दे रखते हैं और उसमें जो सबसे बड़ा फैक्टोरियल होगा सोचा ही यह है और जो सबसे छोटा होगा वर उनका XCF होगा तो कोशन था हमारा शेक्टोरियल सब्सक्राइब होगा सबस्क्राइब करते हैं आपको अच्छे से समझना आ गया होगा नेक्स पूर्शन आपको दिखाते हैं काफी स्वाधिश्ट है क्या है कोश्चन कोश्चन यह है वन अपॉन नाइन फैक्टोरियल कोश्चन नमेर टू ले ले थे अभी तक सारे कोश्चन कंप्यूट वाले सबस्क्राइब कोश्चन में लिखा है प्रूफ यह अपंगो प्रूफ करना है क्यों सीखते चलो बस बागे कहीं से भी कोश्चन उठालोगे अराम से हो जाएंगे वर्शिट भी आपको इसको प्रोवाइट कराएं 122 अपॉन 11 फैक्टोरिल आएगा अब ही सिखाया था जब फ्रेक्शन को हम लोग एड करते हैं मैथमेटिक्स में सभी आप लोग जानते हैं क्या लेते हैं लूमिंग लेते हैं पढ़ाई की बाते करें बगबास टाइम करने से कोई फाइदा नहीं मिलेगा बीच बीच में हां रीफ्रेश्मेंट के लिए क्लास अच्छी बनाने लिए दो चार जो ग्रेंकरन में भी दरूरी होता है बट अभी एपन करेंगे पढ़ एक सब्सक्राइब कोई कोशन है अब इसके बाद जो नेक्स कोशन है अब समय लीगी अभी तक जो था वह आपको मिलता हल्वा विद चमच हल्वा भी था और विद चमच भी था चमच उठाया अब थोड़ी सी करने पड़ेगी महनत कोशन देंगी क्या है इस तरक कोशन आप यह एक्जामें किया हुआ है तो वन अपॉन फॉर फैक्टोरियल और एक्वल टू बच्चों दिया है जैसा कि मैं देख पा रहा हूं एक्स अपॉन से कायफ फाइंग अगे एक बार फिट से बता देता हूं कोश्चन का सोर्स है आड़ी शर्मासर की बुक कि बहुत इंपोड़न या बच सब्सक्राइब करके रखें आथा ठीक कंटीनुस लेक्षर की स्रीज मिलेगी आपको कंटीनुस देखें आप बीज में कुछ गपड़ हो गया था बहुत सारे कामों में मैं थसा रहा हूं वह अपन इसी दिसकस करेंगे चल देख सबसे छोटू फैक्टोरियल कहुंसा अभ अब इस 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 पर आप एक्सेल गया क्या बच्चा वान पिलस बनापाइब क्या बता हूं अगर मुछ बच्चे जो लगनी में और यह लगनी वोड़ में है और वह सीख रहें और यह लगए बच्चों को बढ़ा गया एक्स्पिरियंस तो हो चुका है कुछ तो बहुत अच्छे बच्चे हैं तो बच्चे सीखना चाहरे हैं बिल्कुल सीरो लेवल से वो कहरें सर यह क्यों स्किप कर रहे हैं तो वीडियो लेक्ट्र देख में अफाइद हगया है तो बटा एक टाइम देख सब को सटिस्वाई तो नहीं कर सकते तो थोड़ा स मतलब आज कल यह बन चुका है mathematics सीखना नहीं बना उसको LGM लेना नहीं आ रहा है उस बच्चे के concert बिल्कुल रीख है उसका basic बिल्कुल नहीं कोई teacher, कोई मापा, कोई भाई, कोई बहन, basic बला रहे हैं कोई कावी निकरा बेटा तो पढ़ तो बेटा अपने basic मस्बूत कर त बेटा mathematics सीख, नहीं mathematics ले ले लिया मतलब जेडेवली निकल ला है IT में जाना है बात्खकमों पर उस बिचारें में particular इंसान पर किया बीतर ही किसी को पढ़ नहीं पढ़ रहे हैं अगर किसी ने biology ले ले लिया उसको नीडिक रेक्टर पर रहे हैं बस इंडिया में यही भी ह सिक्ष खोला है ठीक है तो इतना स्किट कर लिया बन में इस फ्रेक्टोरियल बचा और बन में फाइफ तो यह हो गया अपना शेख अपना फाइट्टी ने इन अच्छा हो गया और इस प्राइब के कही नजर पढ़े और थोड़ा सा लेबल बढाया तो क्या दरना सबसे प लेना और जो बड़े वाले फैक्टोरी लें उसको इसकी फॉर्म में लेके कॉमन लेके काट काट वीटी करके आंसा निकल लाएगा पर्फेक्ट बिंदाव जपकास हो गई बार आगे चलें चलेंगे बैस तुबेर कोश्चन करा रहा हूं में क्लास 11 गलेक्टर वन है पर् अब दा फॉल्वाइंग तो बात मैंने बताई लिये उस वाले हुआ में मतर ही या कि नीड करेक्टर ना है कि जिस चीज की टेंशन लोगे तो पढ़ेगा कौन सारी टेंशन आप ही ले लोगे हां आई आई टीम एडविशन हो गया राद में सपने भी वह आ रहे हैं हाँ और इस टेंशन में पढ़ा हैं मतलब जो काम आप करके पहुंचेंगे वहां पर वही नहीं हो पा रहा है तो अगर आप पढ़ लोगे तो काम तो खुद हो जाएगा कुछ बच्चे इसमें शर्माइंगे हम नीड की तैरी कर रहे हैं या हम जे डबली की तैरी कर रहे हैं त जब बेसे की नहीं पढ़ा हो तो आगे महुंचो के किसे हैं तो हम बनाएंगे आपको 0 to 0 चलिए अब यह कोशन करते हैं ठीक हूंगे बाद आठ नौ 10 अगर इस काटे में एक दो तीन चार नमर होता है एक दो तीन चार तो यह दस बच जाता पूरा तो ऑबिसी बात है जब तर्मट बोला है करने को थोड़ा तो तो दिमाग लगाओगे तो एक दो तीन चार ते खुद मुद बटिपलाई करा रहे हैं एक दो तीन लेकिन फ्रेक्शन में जब हम मुटिपलाई करा हैं तो इसको एक दो तीन चार तो इसको एक दो तीन चार पांच से साथ आड़ना हो दस कंटीनट प्रोड़क्ट आउफ ए नेचल नमबर होगे नहीं हुआ हो गया न येस तो फिर जीत गया है दूसरा कोशन एक पूरा कोशन सॉल्व कराने वादा हो ठीक है कुछ अलगी सोंचा हुआ है बस अच्छों आप लोग साथ देते रहें कुछ अलगी सोंचा एक एक कॉंसेट एक एक कोशन जीरो लेवल से सिखाऊंगा अगर आपका कोई पस्पिल at the red gmail.com पे आप मुसे contact कर सकते हैं 100% revert करूआ आपके mail का 101% और आपसे personally guide करके by email या जैसे भी possible हो पाएगा तो आपको mentorship guide जरूर करूआ चाहिए देखे एक कोशन है 3 6 9 12 15 18 यह कोशन क्या है इसको अभी तो साफ दिखाई दे रहा है तो यह बढ़ रहा है ना हर बार तो चमच हलवा तो नहीं मिलने वाला हलवा भी साथ में चमच भी साथ में तो कभी चमच तूटे बा कभी हलवा ही गाया हो जाएगा कभी सिर्फूरी जी नहीं मिलेगी तो बनाना पड़ेगा सबसेट अपने आफ मैथमेटिक्स के बच्वेया तो रख पर ठीक है चालू करिये किस्से मृटिप्लाइ कर लिए किस्से लिभाइट रिये साथ यह तो पंटीनियू सी नहीं है सब्सुरा तीया है पर छेए पर नौ है फिर बारा है फिर फंदरा फिर एठारा है सब तीन क नौ है यह तो प्राइन कहले कर सकते हैं उसको कह लिए सकते हैं 2 x 3 में जाएं सब्राइब करें, 9 को क्या लेख सकते हैं, 33 का, कुछ तो करें, अच्छे, और 12 को क्या लेख सकते, 34 design, 3 के मैंटी परफसर, 34ard, 15 का क्या लेख सकते हैं, 35 design, 18 को क्या लेख सकते हैं, 36 design, तेकए फिले, बन तो multiply में लिए सकता है एक बार तीन दो बार तीन तीन, चार, पांट, छे, साथ साथ बार तीन हम लिखे में तीन की पवर छे साथ बार मिलेंगे रच्चो छे बार लेंगे, एक तीन को छोड़ देंगे कोई सबी तीन बचा लो तीन के बार तीन, चार पांट, छेख बार दो कि इसका अंसर बन जाएगा समय में आ रही बाद तो तीन की वावर शेक आवर मिलिया और साथ में दूजिया बनिया च्छे फैक्ट विए वर नब बहुत लंबा करता पड़ा था कोश्चा ठीक होगी बाद तो कभी भी स्टाइप में कोई कोश्चन देखा है तो मंड़िपल चो कि है n प्लस फ़न ए अब देख जो अभर यह कहा रिए असली ए एंटीप यह यह फोश्चन ये आ खोस्ट टूच्ट टूच्ट असी करते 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 मंटिप्ला करते करते जाने है टू एन तो इसको भी फैक्टॉरियो मज़ना बोल्म क्या होगा रहा क्या होगा ब हम इस दिखाया क्या रहा है रखो कि 1 से नाशनल लंबर होने चाहिए क्या बहुत है बोलो 1 से लिएक एंटर मुंटिप्लाइब आ रहे हैं तो 1 से लिएक एंटर चलोगे एंटर से मुंटिप्लाइब और एंटर से डिवाइब बोलो कैसा तो 1,2,3,4,5,6,7,8,9 जिए और न तक याँ और एंटर लो से बाँए चरीक है तो हम पूरे को क्या लिए सकते हैं समझ लेया है यह बाद को समझें ऐसा दिखागर लिए देता है वाँ आ आज मचिवेट लेए टर टो मचिवेड़ वाद लिए बाद हैं तो 1 से लिएक कुछ नबर मिले तो इसको क्या लिए सकते हैं तो यह इंट यह इए इसको यह इसको है यह इसको यह इसको यह इसको यह इसको अब इसको सब्सक्राइब तो यह इंदे नहीं यह इसका अंसर आगे तो इसका आँए अगे आगे अगे अगे इसके बात आगे अगे ठीक है पे अजाए नैस कोशश है इसके बात चलते चलते हैं माइनस 1 यह इसको भी फैक्टोरियल में अबड़ करना है हर इवन नमबर गाई रवर चुम्हास है इवन नमबर गाई वह ऐसा है नहीं है रहा है दो गाई चाल गाई छे गाई आठ गाई तो इसा करते हैं इवन नमबर से मंटिप्ला इवन नमबर से डिवाइड राव लेते हैं थरीता फूर को क्या लिख सकते हैं एक बाद समय जीजिए फूर को टूगी पबर टू लिख सकता है थोड़ा सा समझाना चाहूंगा ना चाहूंगा चलो अब इसको यहां पूरी कि दल्वाल देता है इसके बाद 7 2 तो अधार एक दल्वा देते हैं एक बाल ना तो था ही तैन ओण आए गरवाल देखेंगा थो दो क्यांट शे होगए बुदर आप देखें तो अगर मैं यहां से उपर वाला क्या है क्योंकि वन की सब्सक्राइब यह है इस बारे टूपू के लिख सकते हैं यह जाओं का इस वाले सकते हैं इस वाले सिक्स को कहीं लग सकते हैं इस वाले एक को क्या लिख सकते हैं टू फॉर्द ऐसे बदिखें एक बार दो कि नीवार राट एक बार दो बार चार बार पांच बार एंड बार कोश्चन समयलों मजा आज है इसमें पावर प्लस हो एक अपनी मुटिप्लिकेशन में सेम नंबर की तो जब दो की मैं बार कराओगे सब्सक्रण मजा थाद राट एक इसमें दो की पावर एंड निकलिएवार जब इसके साथ का व बचा इसके साथ का बचा इसके साथ का तो एसकestyle को गया की सवी और इसके साथ का न कि मज़ा गया वान टू थ्री फोर फाइव करते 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 एंट सब्सक्राइब पर अगर फोड़ा लंबा चुछ उपर पच्विया वर्चोट टू एंट सब्सक्राइब और इंट अंगर बाद टू रिख एंट तक या लिके एंट सब्सक्राइब कि अगर यह कोश्चिन था तंबागा समझ आगे होगी करता हूं इस सिंपली समझाएब ना दोबार देख लो कोई रिकत में शर्म इंग गया वार प्यार एक बार बोड़ी नसमिट लेगा तो इस ट्राइट से एक दू कुशन और अठाली जिए आड़ी चर्मा से उठाली ज से उठाली जिए और एकार प्रैक्टिस कर लीजिए अपनी बनाते आप बहुत मंज़तार कुश्चन में एक साइंस ट्रैक्टोरियल आज के बाद पढ़ना पढ़ें हैं रहते बड़ा आसार हैं कंटीनिस मंटीप्लाइए हैं मैं इस नमबर इतना हलवा होता है तो फिस थ प्रूफ ने रहता है अन अधार कोर्ष बड़ा मांधा कुश्चन एं प्लस तू इकोट एंट एंट राएं न प्लस और यह कि अलगा वही दिमान पाउस तर्व दिमान को आ था दिमान कर लाएं एंटी एंट फैक्टोरियल के एंजी रहेंगे तो फिस यह न्टोरिक्त र इज़ दोलेगी चला सो रुखी है अब क्या करें बताए हो गया लगा लिया दिमाद कर लिया उम्मीर है कर लिया होगा चलिए देखें मैंने क्या बात था एंट एक दिखाई देरा दूसर देखाई एंट प्लस न प्लस टू को ऐसे रहे लिख सकते हैं किसको बढ़ा प्लेटे कहते हैं इसको कMc onto all i continue झरremos है इचलेगा थोड़ा सधिमातका बास एण धूट्रोइल्टी। कि मैंट्रिप्लाई ं.πειू लिख से हो जाएगी और एंसे 000 यह जैगी तो एंस तक मीसे प्लेज़ रहे न तक्तो आहाता है धूट्यकुर्थगों को वही एक उससे बीचे बाला तो एंप्लस न से कम करो क्या लिए प्लस न प्लस न प्लस न या लगा किया वह उस्पारी बन क्या हो है रहे चैस बताओ क्या दिखता है कोई दिखत नहीं हो गया नोट कर दिखते है पिलकुल वैक्टरोइल की लास आज आपकी बिलकुल दंदार हो रही है वो इसकी बात पुछी वैक्टरोइल की वैल्यू बात आ रहे तो बता देता है क्योंकि लेक्टर के इस काटियम मोला था नहीं बताया तो बच्चे रहेंगे बई उल्लू गजाने मास्टर साब ने तो इस्टाडियम बोले जीरो वैल्यू वैल्यू बताएंगे उसके बाद नहीं बता रहें पुरे लेक्टर देव डाला है जीरो फैक्टर लीव पी बन होती है जब कि मुले सार अमें जीरो से स्टाट करो हम तो नहीं चेलेंगे आपको जब पर्मूटेशन की डेफिनिशन पढ़ा दें आपको फिर बताएंगे यार इसको मजबूरी में जीरो फैक्टर लिटना पढ़ा जीरो फैक्टर को मजबूरी में बन लिखना पड़ा अगर फैक्टर को जीरो लिख रहते ना तो पूरी पर्मूटेशन और कॉंबिनेशन की मैच विगड़ जा रहे थी तो बस किस्टेट यूल बिद्नी बने रहो मेरे साथ समझाओं गर गरूर टेंशन मत बढ़ा बस य बहुत इंपॉर्टेट बाता है लेकिन बिना पर्मूटेशन टेटनेशन की समझ नहीं अपाइए तो अगला कोश्चन बच्चो यह था अब भी एंड की वेल्यों बिता लिए एक कोश्चन दे रखते हुए फैक्टोयल की फॉर्म रही यह कोश्चन बहुत इंपॉर्टेशन होता है पहला कोश्चन उठाते हैं इस एंड प्लस टू फैक्टोरियल इक्वल टू सिक्स्टी और साथ में दिया है एंड माइनस बन इस एक प्यारा से मेठ़ड बताओ बहुत प्यारा मेठ़ड जाहिए अब इसकी बात को लिखे रहे हैं ठीक है चलिए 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 तो जैसा के कोश्चन आपको दिख रहा है कोश्चन यही था बच्चो की इफ एन प्लस टू फैक्रोरिल इक्वल टू सिस्टी और इंट बढ़ा है तो फिल्कुल साब साब दिखाई दे रहा है कि एन प्लस टू फैक्रोर अगर इसको सॉल्व करना है स्टार्ट करें तो एन प्लस टू आपको चूटा करते जाएंगे एन प्लस टू से एक छोटा और दीजी क्या बना सर एन ध्यान दिजे इस बात पे और एन से चोटा और कर दीजी क्या बना एन माइनस बनं बनेंगे तो अर लेकिन ही फैक्टॉल लगा कर सकते हैं सिखाया दा इसा बिलकुल सिखाया न थेंगा तिए अ बत काइंसल ओ रहे से बोल एहां बात को रटा रटा क्या बोल ला बार ना या अगर मैं न tremendous करने लग जाओ तीन बार है mathematics देख लो अब अगर मैं इनकी तीन बार multiply करूँ cube बनेगा cube फिर cubic equation को solve करें एक घंटा वो अलग चरस है तो इस से बचने के लिए इस से बचने के लिए अब देखो क्या सिखाने वाला हूँ real mathematics किसको कहता है आप मारो 60 के factor 60 के करो factor ठीक हो रही बात क्योंकि ये तीन natural number है consecutive या नहीं है पहले ये बताओ तीन consecutive natural number है या नहीं सर है तो and उससे बड़ा n plus 1 उससे बड़ा n plus 1 तो ऐसे direct तीन number ढूंड लो 11 class में उतनी match सबको आती है कि तीन number consecutive ढूंड लो जिनकी multiply करके 60 आए 2 बन दो बना के देखो यार तो ऐसा करते हैं कि 4 से करते हैं 4 बन सा 4 4 फाइव जा 20 3 से करते हैं 3 फाइव जफटीन अब 5 से करते हैं देखो जरा 3, 4, 5 समझ ले न बात को n की value 3 माल लो तो n plus 1 की value कितनी आएगी? 4 तो n plus 2 की value कितनी आएगी? अगर इसी को आप solve करने लग जाओ गैरेंटी दे रहा हूं 5-10 मिनट खा जाएगा ये question और अगर 3, 4, 5 इस तरीके से लिख लो यानि कि 3 इसको satisfy कर रहा है, 4 इसको satisfy कर रहा है क्योंकि ये 3 natural number है और वो भी consecutive है जिनके multiply 60 आ रही दी तो 3, 4, 5 की भी तो 60 आ रही है n की value 3 हुई के नहीं हुई? हो गया, solve, खतम find n, n equal to 3 ऐसे उड़ाओगे question pure mathematics के बाद समझ में आ रही है? कहाता न, revolution लेके आना है mathematics में सिखाना है, रटाना नहीं है equation बनाना दरूरी नहीं है कानून में नहीं लिखा है हो गया न, ऐसे ही करना है हर बार अगर ऐस type के कोई equation बनेगा ऐसे ही करना है चलो आगे, इस ये type के एक question और करा दे सर इसमें तो मज़ा आया इसमें तो आया होगा मज़ा ये, तो मैं भी बोल रहा हूँ एक question और देते हैं, इस type का और एक फिर homework मिलेंगे question है बच्चो if सोचा नहीं था कि इतना lengthy lecture हो जाएगा लेकिन पढ़ने में मज़ा आ रहा है तो आगे फिर कर रहे है question था n प्लस 3 factorial equal to 56 और उसके बाद है n प्लस 1 factorial find n ऐसे ही उडाना है, ऐसे ही find n देखो भज़े, n प्लस 3, कौन बढ़ा है? सर, n प्लस 3 बढ़ा है, n प्लस 3 को लिखेंगे n प्लस 3, n प्लस 2, यार time नहीं ये इतना, और साथ में n प्लस 1 factorial 56 दो consecutive नमबर है आपके पास जिससे 56 बन रहा है, मेरे पास 7, 8 जा consecutive वहना चाहिए n प्लस 1 factorial से n प्लस 1 cancel समझ में आई बात? अच्छा, n प्लस 2 है यह, कोई बात नहीं, कोई ही बात n प्लस 3, n प्लस 2 तो n की value क्या करें? वहीं, n को compare कर ले, वहीं, एक बात बताओ जितना नंबर यह है, उससे एक बड़ा यह है, यह प्लस 2 है, यह प्लस 3 यह एक कई दो difference है, तो 7 और 8 में भी तो एक कई difference है n प्लस 3, 8 के बराबर माल लो n प्लस 2, 7 के बराबर माल लो वट यहां consecutive नंबर होने चाहिए कहीं काओ गलत पड़ा जिया वहीं पहला दूसरे वाले को दूसरे, ऐसा नहीं है यार, consecutive होने चाहिए न जो नो, so n प्लस 2 की वेलू 7 कर लो, तो n की वेलू कितनी है, यह 5 यह 5 यह 5 अंसर है यह 5 और 2, 7 और 5 और 3, 8 यानि के n की वेलू 5 से satisfy हो रहा है न हतम, अब इसी इसी question को और बच्चे कैसे करेंगे अल्फू बच्चे कैसे करेंगे, n की multiply n से करेंगे, n स्क्वार 3 की multiply n से करेंगे, 3n और 2n कितना बनेगा, 5n और 3, 2, 6 बनेगा equal to 56 था, 56 को इधर लाएंगे n स्क्वार 5n, 56 को इधर लाएंगे minus में आएगा, minus का 50 बराबर 0 5, 10 जा 50 साफ फेक्टर करेंगे चलो भई, यह फेक्टर कर लो तो n स्क्वार, पिलस का 10n minus का 5n, minus का 50, बराबर 0 तो n common लोगे तो factor बनेंगे n minus 5, और एक factor बनेगा n minus 10, equal to 0 करके देख लो यार, यह भी है, यह भी पढ़ाया जा रहा है तो n बराबर 1 आएगा 5, और 1 n बराबर आएगा minus 10 था, plus 10 था plus 10 था एक factor तो 1 minus 10 आएगा negative number पर factorial define करता नहीं है, क्योंकि minus 10 जैसे दलवा हुए तो यह minus का 7 बचेगा, और अभी starting में पढ़ाया था न, वो point इसलिए important था, क्योंकि minus number का factorial exist नहीं करता, तो it is not possible बचा n बराबर 5 तो इतना तो हमने 4 फाल पहली बता दिया था यार बोलो कैसी रहे तो यह सब मत करो इनसे बच जाओ यार, बड़े हो जाओ कक्छा 11 के 16 बन जाओ कक्छा 10 के 16 मत बने रहाओ ठीक होगी बार चलो फिर अब है कोशन आखरी कोशन इस लेक्चर का ठीक है उसके बाद कोई सी बुक बठाओ कोशन फैक्टोरियल के अटकोगे नहीं लेकिन 3 और 4 कोशन जिनको यॉर्गर लाइन के नाम से मैंने जाना है उस पे एक सेपरेट वीडियो लेक्चर बनाओंगा अलग से तो एक कोशन है बच्चो वो कोशन अलग ही लेवल के है कुछ ठीक यानि के फैक्टोरियल पे कोशन कराऊंगा मैं जे डवली के ये इतना लेक्चर बोर्ड के लिए बहुत है बहुत है 2N-3 फैक्टोरियल एंड एंड फैक्टोरियल ये आर मदेदार सवाल है 2 फैक्टोरियल एंड माइनस 2 फैक्टोरियल उसके बाद आर इंदा रेशियो आर इंदा रेशियो ये रेशियो भी देख लेते है 44 रेशियो 3 आई होब सही लिखा है कोशन फाइंड एन ये कोशन यह हो आर डी शर्मा में 2N फैक्टोरियल आप उन में 3 फैक्टोरियल 2N माइनस 3 फैक्टोरियल का रेशियो इसके साथ 44 रेशियो 3 बनना है तो एन की वेल्यू क्या रही होगी कुछ बच्चे तो सवाल देख कही बेहोश गलुकोस की बोटल चड़ गए उनके गलुकोस की बोटल चड़ा नहीं पड़ गए उनके एवन हाहा ऐसा है करें कैसे देखो 2N फैक्टोरियल पहले लिख लो 3 फैक्टोरियल 2N माइनस 3 फैक्टोरियल रेशियो मतलब दिबाइड लेकिन मैं divide को बना दे रहाओ multiply और इसका reciprocal कर देता हूँ सही है ना? हाँ, हजम हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा ये वाला नीचे आ जाएगा और इसका जो ratio है, वो है 44 upon 3 सही है भी? उसका मैंने उल्टा कर दिया अब बताओ कौन बड़ा, कौन छोटा 2N में और 2N माइनस 3 में कौन बड़ा, कौन छोटा? सार, 2N बड़ा, 2N माइनस 3 छोटा बन जाएगा 2N, 2N माइनस 1, 2N माइनस 2, 2N माइनस 3 बन गया भाई सार सार, 3 factorial को 3 into 2 factorial लिख ले क्यों? क्योंकि वो है महाराज कटने के लिए बैठे हुए बली का बकरा बनने के लिए बैठे हुए है और ये 2N माइनस 3 factorial समझ में आजएगा, 2N माइनस 3 से 2N माइनस 3 उड़ा दे साहिए चलेगा, हजम होगा, बेलकुल हो जाएगा बना हाज मोला तो खाईल होगा N माइनस 2 factorial N factorial लोगो क्या लिखोगे आप जल्दी बोलो N, N माइनस 1, N माइनस 2 factorial ये भी शहीद होने के लिए बैठा हुआ था 44 बटे 3 भाईया जब बता चुके हैं हर बड़े factorial थे हर छोटा factorial बनेगा तो दिक्कत किस बात किया है फिर ठेक है न और इसी बात पर देखते रही है आज तक न्यूज एंकर की एक्टिंग करी थी न मैंने अभी येस ऐसा रकता टीवी से बहार आ जाएंगे निकलके लडाई हो रही है इंडिया पकिस्तान का यूद चल्ला टीवी पर ही है न नहीं आती बात नहीं अराम से पड़ेंगे ठीक हो रही बात अब क्या करेंगे और कुछ होगा सर और कुछ होगा बिल्कुल इस एंड से ये एंड जाएगा और कुछ होगा सर इस टू फेक्ट्रोल से ये टू फेक्ट्रोल जाएगा 2N-2 में से 2 common तो ले लिया था बाहर तो ये N-1 बचेगा के नहीं बनेगा हा सर समझ में आ गई बात 3 multiply क्या बच रहा है सर ये बच रहा है 1 upon N-1 ratio चल ला है 44 ratio 3 N-1 से N-1 भी उड़ेगा इस 3 से 3 भी उड़ेगा भाही साब 2 2 जा 4 और 4 बंज़ 4 4 4 बंज़ 4 सब शहीदं हो गयं 2 N-1 बच रहा है 11 revolution लाना है मुझे किसी एक बच्चे की दिंदगी नहीं mathematics को easy बनाना है मुझे share हो गया ये तो 2 N-1 बच्चे को बताईए पढ़ा पढ़ा के इतना दिमाग खराब हो गया एक इस step को दो बार लिए दी बच्चो को सिखा रहे हैं short करो तो 2 N-1 बच्चे को और N-1 बच्चो answer आ गया इस step के question कोई मुझकिल थोड़ी है बस एक बात प्यार रहो फरमान सर की हर बड़े factorial से हर छोटा factorial आ सकता है answer यूँ आ जाएगा अब बताओ मदा आया इस फिरीज में के नहीं आया 2-4 question और बच्चर बहुत लंबा हो गया यार बच्चो बहुत लंबा तो उनके लिए अलग से separate बना देंगे factorial based on JW ठीक है न तो अमीद करता हूँ मदा आया होगा बेहतरीन आपने कुछ तो सीखा होगा अगर कुछ सीखा है कुछ सीखा है तो एक बच्चे को शेर कर दो अपने दोस्त को जो पढ़ने वाला हो जो पढ़ने वाला हो किसी की help हो जाएगी तो बढ़िया रहेगा और मुझे भी थोड़ा motivation support मिलेगा इसी type के lecture अगर आगे भी देखना चाते है देखना क्या चाते है यार बना नहीं है मुझे तो बस बने रही है मैं पढ़ाऊंगा ज़रूर आपको इस बात की guarantee दे रहा हूँ बाकि कुछ extra fall तू नहीं कहना बस अपना धिहान रखो health का धिहान रखो पढ़ते रहो, बने रहो कोई अगर problem आती है तो मैंने mail ID बता दी है बहुत जल्दी आपसे मिलता हूँ next lecture में, bye bye, take care